Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक डबल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये डिज़ाइन बनाने में। आप इसको स्वेटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, बच्चों के स्वेटर में, ऑल ओवर स्वेटर में डालिए या फ्रंट पार्ट में डालिए, या आप चाहें तो सिर्फ हाफ हाफ पैटर्न भी इसका बना सकती हैं। राइट साइड है देखिए इस पैटर्न का, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें टू के मल्टीपल फंदे चाहिए, प्लस वन हमारी डिज़ाइन सेट हो जाएगी। Two plus two plus two और एक एक्स्ट्रा वन कर लेंगे तो हमारी ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। चार सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो देखिए यहाँ पे मैंने two plus two plus two करके वन कर लिया है और टोटल नाइनटीन फंदे मैंने लिए हैं इस पैटर्न के लिए। फर्स्ट रो राइट साइड से सारे फंदे हम इस तरह से सीधे सीधे बना लेंगे। फर्स्ट रो राइट साइड सारे फंदे सीधे सीधे। आप अपने मनपसंद किसी भी दो कलर में इसको बना सकती हैं, जो भी आपको कलर पसंद हो। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट रो पूरा सीधा सीधा बनाएंगे। सेकेंड रो रॉन्ग साइड से इसको भी हम पूरा सीधा सीधा बना लेंगे। तो पहला फंदा उतार लिया है मैंने और पूरी सिलाई रॉन्ग साइड से भी सीधा सीधा निकालेंगे। सेकेंड रो रॉन्ग साइड पूरा सीधा सीधा। ये देखिए अब यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर ऐड करेंगे। यहाँ पे दूसरा कलर ऐड करेंगे। तो ये देखिए पहला फंदा इसको हम बिना बुने उतारेंगे और दूसरे फंदे में हम एक सीधा यार्न ओवर और एक सीधा करेंगे। एक फंदा उतारेंगे बिना बुने और दूसरे फंदे में एक सीधा यार्न ओवर और एक सीधा। इन्हीं दो फंदों को हमको रिपीट करते जाना है। एक फंदा बिना बुने उतारेंगे और अगले फंदे में एक सीधा यार्न ओवर एक सीधा उतारेंगे और दूसरे फंदे में एक सीधा यार्न ओवर और एक सीधा बिना बुने उतार लेंगे और दूसरे फंदे में एक सीधा यार्न ओवर एक सीधा उतार के बेसिकली एक फंदे का तीन फंदा हमने बनाना है। एक फंदा उतारेंगे और दूसरे फंदे में एक, फिर यार्न ओवर, फिर एक, तो ये टोटल तीन फंदे हो गए।
इसी तरह से पूरी सिलाई हम बना लेंगे और लास्ट वाला फंदा उतार लेंगे बिना बुने। ये देखिए, अब चौथी सिलाई रॉन्ग साइड से ये उतारा हुआ फंदा हम फिर से उतार लेंगे और ऊन को पीछे कर देंगे। अब इन तीनों फंदों को एक संग बैक लूप से तीन का एक कर देंगे। देखिए इस तरीके से ऊन अपनी तरफ करेंगे और ये फंदा उतार लेंगे जो राइट साइड से हमने उतारा था। ऊन पीछे, ये तीनों फंदे एक संग लेके पीछे की तरफ बैक लूप से एक कर देंगे। ऊन अपनी तरफ इसको उतार लेंगे। ऊन पीछे फिर से सेम तीन फंदे का एक फंदा करेंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे और उतारे हुए फंदे को उतार लेंगे। पूरी सिलाई इसी तरीके से देखिए, उतारा हुआ फंदा बिना बुने उतारेंगे, ऊन पीछे करेंगे। ये तीनों फंदे को पीछे की तरफ से तीन का एक करेंगे, इसको उतार लेंगे। ऊन पीछे, तीन का एक, ऊन आगे, ये फंदा उतारेंगे। ये देखिए, इसको उतारेंगे, फिर से तीन का एक अपनी तरफ उतार लेंगे और ये तीन फंदे का एक फंदा ऊन अपनी तरफ और ये हमने बना लिया। देखिए इस तरह से ये बन के आया है। अब यहाँ से पहली सिलाई फिर से रिपीट करेंगे तो ऊन को पहला फंदा उतार के पीछे कर लेंगे और सारे फंदों को इस तरह से हम सीधा बना लेंगे। सारे फंदे सीधे राइट साइड से पहली सिलाई जिसको हम फिर से रिपीट कर रहे हैं। तो ये हमारा एक बॉक्स जैसा बन जाएगा। रॉन्ग साइड से फिर से पूरी सीधी सिलाई बनाएंगे और राइट साइड थर्ड रो में दूसरे कलर से हम इसी तरीके से डिजाइन को बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ऐसे, तो ये देखिए, और इधर से एक सिलाई और, पहला फंदा उतार के ऊन पीछे और सारे फंदों को सीधा सीधा ही बुन लेंगे।
तो ये देखिए, ये सिलाई भी कंप्लीट हो गई यहाँ से ऐसे। और अब फिर दूसरा कलर लगाएंगे और इसी तरीके से एक फंदे का तीन फंदा करेंगे और फिर एक फंदा हम उतार लेंगे बिना बुने। तो यही है छोटी सी हमारी डिज़ाइन। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग। तब तक के लिए बाय।